फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसमें एक संग एक संगतता शामिल नहीं है? तो आंसर है समूहन। नेक्स्ट है, वस्तुओं के समूह के आकार को मापने और संप्रेषित करने के लिए निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो इसका आंसर है कार्डिनल संख्या। नेक्स्ट है, सुबेटाइजिंग क्या है? तो आंसर है वस्तुओं की संख्या को केवल देखकर और प्रत्येक वस्तु को गिनने बिना पहचानने की क्षमता। नेक्स्ट है, संख्याओं को पढ़ाने का सही क्रम क्या है? तो इसमें ऑप्शन है गणना के अवसर, संख्या अंक लिखना, अंक पढ़ना और संख्या बोध करना। तो इसका आंसर होगा एक चार तीन दो एक। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन गणित अधिगम के आंकलन के आयाम नहीं है? तो इसका आंसर है प्रतीकात्मक ज्ञान। संख्याओं को सीखने से पहले एक बच्चे से को वस्तुओं को क्रमबद्ध करने में सक्षम होना चाहिए, क्योंकि तो संख्याओं पर संक्रिया के लिए आवश्यक। निम्न में से पुरुष संख्या कौशल नहीं है। इसका आंसर होगा अंक जानना। नेक्स्ट है, पूर्वशालीय शिक्षकों के लिए निम्नलिखित में से किससे बचना चाहिए? तो पूर्वशालीय जो शिक्षक हैं उन्हें किससे बचना चाहिए? तो इसका आंसर होगा बच्चों को संक्रियाओं की समझ से पहले संख्याएँ लिखने को कहना। नेक्स्ट है, वस्तुओं को वर्गीकृत करने के लिए आवश्यक है वस्तुओं की विशेषताओं को पहचाने। नेक्स्ट है, शून्य की अवधारणा में निम्नलिखित में से किस संक्रिया के माध्यम से सर्वोत्तम रूप से प्रस्तुत किया जाता है? तो आंसर है घटाव। अंक क्या होते हैं? तो इसका आंसर है संख्याओं के लिए प्रतीक। गणना की प्रक्रिया के दौरान विद्यार्थी क्या नहीं कर रहा होता है? तो इसका आंसर है नंबर के नाम लिखता है। निम्नलिखित में से कौन सा गुणन सीखने का सबसे महत्वपूर्ण पहलू है? तो गुणन को कितनी बार जोड़ने के रूप में समझना। प्रारंभिक अवस्था में गणित सीखने के दौरान बच्चे से अपेक्षा नहीं की जाती, तो इसका आंसर है गणितीय तकनीकों के लिए आवश्यक परंपराओं में जाने। वेन वहील के ज्यामितीय विचारों के अनुसार जो दूसरा स्तर है वो कौन सा है? तो इसका आंसर है अमूर्तिकरण। निम्नलिखित में से डेटा प्रबंधन का एक घटक नहीं है, तो इसका आंसर है डेटा निर्माण। तो अब हम इसे सबमिट कर देंगे। आप देख सकते हैं कि हमारा स्कोर है 20 में से 20। इस तरीके से आप भी अपना स्कोर प्राप्त कर सकते हैं। मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।